नमस्कार स्वागत है आप सभी का क्रियेटिव कुकिंग दिधाशा में आज हम लोग बनाने जा रहे हैं मखाने की खीर आप सभी को पिसंद आएगी तो चलियाई बनाते हैं इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें चाहिए एक कटोरी मखाने, देसी घी, चीनी, पानी, दूट, हरी इलाईजी जिसे हमने पाउडर बना लिया है गुलाब जल, बादाम, काजू और आपके पास जो भी ड्राइफूट्स हों वो आप ले सकते हैं तो चलियाई बनाते हैं सबसे पहले हमें एक कड़ाई ले लेंगे और उसमें दो बड़े चमच देसी घी के हम डाल देंगे घी हमारा अच्छे से गर्म हो गया है अब हम इसमें मखाने डाल देंगे और इमें कुछ दिर भून लेंगे देसी घी में मखाने हमारे अच्छे से ब्राउन हो गए अच्छे से भून गए अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे इसे हम लेट से ढख देंगे इन्हें अब हम चेक कर लेते हैं कि इसमें हम डेढ़ ग्लास दूर डाल देंगे इलाइची का पाउडर डाल देंगे अब इसमें चीनी हम दो तीन बड़े चम्मच इसमें हम चीनी के डाल देंगे चीनी आप अपने स्वाद अनुसारी डालें पाथ से दस मिनिट के लिए इसे अब हम लिट से ढख देंगे इसे अब हम चेक कर लेते हैं मखानों को हम अच्छे से मैश कर लेंगे थोड़ा सा ताकि खीर हमारी अच्छे से गाड़ी बने इसे इसी तरीके से प्रेस कर लेंगे खीर हमारी अच्छे से रेड़ी हो चुकी है अब हम इसमें माजू डाल देंगे आम भी डाल देंगे बारी काट लिया है हमने इने आप इसमें थोड़ा सा केसर भी डाल सकते हैं इसमें हम 2-3 बूने रोल्स वाटर की भी डाल देंगे इन सब को अच्छे से मेक्स कर लेंगे और 2 मिनिट के लिए हम इसे लेट से ढख देंगे आईए अब हम इसे चेक कर लेते हैं खीर एकदम से रेडी है हमारी अब हम इसे सर्व कर लेते हैं मखाने की खीर रेडी है आप इसे फ्रिज में ठंटा करके भी खा सकते हैं या गर्मा गर्म इसका मज़ा ले सकते हैं 10-15 मिनिट में बन जाने वाली यह खीर I hope आप सभी को बहुत पसंद आएगी तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले Thank you